Hi developers so Angular e commerce project के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं कि सेलर को लॉगिन करने के लिए एपीआई किस तरीके से इंटीग्रेट कर सकते हैं। आपको ध्यान होगा लास्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोगों ने सेलर का जो लॉगिन फॉर्म था वो बना लिया था और जैसे हम लोग लॉगिन वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे हमें फॉर्म की वैल्यूज भी मिल जाएंगी फंक्शन के अंदर। बट अभी तक हम लोगों ने एपीआई हिट नहीं करी थी, वो हम लोग इस पार्ट में करेंगे। सो पॉइंट्स की बात करें तो सबसे पहले हम लोग सर्विस वाली फाइल के अंदर एक फंक्शन बनाएंगे और उस फंक्शन के अंदर हम लोग एपीआई कॉल करेंगे। एपीआई कॉल करने से पहले फंक्शन बना लेंगे, उसके बाद में एपीआई को टेस्ट करेंगे विद Postman की एपीआई हमारी प्रॉपरली काम कर रही है कि नहीं कर रही है। और उस फंक्शन के अंदर जो हम लोग फंक्शन बनाएंगे एपीआई कॉल करने के लिए, उसके अंदर डाटा भी पास करेंगे हमारे कंपोनेंट से, ताकि हम लोग जो एपीआई है उसके अंदर यूजर नेम एंड पासवर्ड को भेज पाएँ। और जैसे हमारी एपीआई कॉल हो जाएगी उसके बाद में हम लोग रिडायरेक्शन और अगर कुछ एरर वगैरह आते हैं तो उसको कैसे हैंडल करना है वो भी हम लोग देखेंगे। और दो तीन यूजर के साथ में लॉगिन करके कंप्लीट फ्लो को टेस्ट करेंगे कि सब कुछ तरीके से काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। सो, वापस आते हैं अब कोड के ऊपर। सबसे पहले मैं यहाँ पे जो सर्विस वाली फाइल है इसके अंदर एक फंक्शन बनाता हूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो seller dot service dot dot T S नाम से एक फाइल बनी हुई है। इसके अंदर ही हम लोगों ने रिलोड वाला जो हमने ऑथेंटिकेशन के लिए एक फंक्शन बनाया था और साइन अप वाला फंक्शन भी बना रखा है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सेम इसी तरीके से एक फंक्शन और बना लेता हूँ जिसका मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ यूजर लॉगिन। और ये यूजर मैं रख रहा हूँ बिकॉज हम लोगों ने यहाँ पे यूजर साइन अप भी रखा हुआ था, इसीलिए ताकि सिंक में लगे थोड़ा सा। अदरवाइज ये जो हम लोग लॉगिन फंक्शन बना रहे हैं ना, आपको ध्यान रखना है सेलर की सर्विस के अंदर, यानी कि सेलर के लिए बना रहे हैं, एंड यूजर के लिए नहीं बना रहे, उसके लिए लॉगिन एंड साइन अप अलग बनेगा। अभी के लिए आपको पता होगा सेलर तब काम आते हैं जब भी हमें प्रोडक्ट को ऐड करना होता है हमारी ई कॉमर्स वाली साइट के अंदर। जो भी प्रोडक्ट को सेल करते हैं उनको हम लोग सेलर बोलते हैं। ऑल राइट, सो इसके अंदर मैं बाद में क्या करूँगा, आ, मुझे डाटा चाहिए होगा और डाटा किस टाइप का आएगा। जैसा आपको ध्यान होगा लास्ट वाले पार्ट के अंदर जो डाटा था हमारा वो साइन अप टाइप का था और ये हमारा इंटरफेस बना हुआ था। अगर मैं आपको दिखाऊं तो हमने इंटरफेस वाली फाइल बनाई थी। तो मैं यहाँ पे एक और एक्सपोर्ट लगाता हूँ और एक और इंटरफेस बनाता हूँ लॉगिन टाइप का, जिसके अंदर नेम नहीं रहेगा, ईमेल एंड पासवर्ड ही रहेंगे बस। सो मैं यहाँ पे करता हूँ एक्सपोर्ट इंटरफेस और इंटरफेस का नाम, इंटरफेस का नाम मैं यहाँ रख देता हूँ लॉगिन। उसके बाद में नेम, नेम हमारा रहेगा स्ट्रिंग एंड सेम इसी तरीके से हमारा पासवर्ड भी स्ट्रिंग रहेगा। सो हमारा इंटरफेस रेडी हो गया। ऑलराइट, अब इस इंटरफेस को हम लोग यहाँ पे इस फंक्शन के अंदर यूज कर पाएंगे। सो मैं यहाँ पे रखूंगा, इसका टाइप रख दूंगा इस तरीके से लॉगिन। अब ये इंपोर्ट भी करना है हमें, इंपोर्ट कैसे करोगे आप? आप डायरेक्टली चाहो तो इसके ऊपर यहाँ पे आके होवर कर सकते हो और यहाँ पे क्विक फिक्स पे क्लिक करना, ये अपने आप ही आपको ऑप्शन दे देगा कि इसको इंपोर्ट कर लो यहाँ से डाटा टाइप वाली फाइल से, और आप देखोगे ऊपर ही अपने आप ही इंपोर्ट भी हो गया लॉगिन, यहाँ पे आप देख सकते हो, राइट। सो ये इंपोर्ट हो गया और उसके बाद में जस्ट सिंपल एक नॉर्मल फंक्शन की तरह इसको एक बार के लिए कंसोल कर लेंगे, कंसोल डॉट वॉर्न कि सब कुछ प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मैं यहाँ पे डाटा प्रिंट कर दे रहा हूँ, ये डाटा हम लोग पास करेंगे हमारी कंपोनेंट वाली फाइल से। सो सर्विस हमारे अभी के लिए रेडी हो गई है। एपीआई के लिए कॉल हम लोग लिखेंगे, आप लिख देता हूँ अभी के लिए api call code will be there. और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हमारी seller dot auth dot component dot T S वाली फाइल के अंदर जाएंगे। यहाँ पे आपको ध्यान होगा कि हम लोगों ने लॉगिन वाला एक ऑलरेडी फंक्शन बनाया हुआ है, इसके अंदर हमें कंसोल के अंदर डाटा मिल भी रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पे चेक करवाऊँ, यहाँ पे आता हूँ लॉगिन के लिए और यहाँ पे डालता हूँ मैं लेट से Anil at the rate test dot com and A B C one two three. जैसे मैं यहाँ पे लॉगिन करूँगा तो आप देख सकते हो हमें कंसोल के अंदर डाटा प्रॉपरली मिल रहा है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, उस सर्विस को मैं यहीं पे कॉल करता हूँ। यूजर वाला जैसे साइन अप वाला कॉल हो रखा है, सर्विस वगैरह तो हमने यहाँ पे कॉल करी रखी है प्रॉपरली। सो यहाँ पे लिखूंगा दिस डॉट। अगर आप ये project in the middle start करें ना, आपने लास्ट वाली वीडियोस नहीं देखी है ऑथेंटिकेशन वाली, साइन अप वाली और जो सेटअप वाली, तो आप देखना हो सकता है आप बीच में आओ तो आपको यहाँ पे जो सर्विस वगैरह बना रखी है इनका फ्लो आपको ना पता हो, तो आप स्टार्टिंग से देखना प्रोजेक्ट वो, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र लॉगिन, ऑल राइट, और इसके अंदर मैं यहाँ पे सिंपली डाटा पास कर दूंगा जो हमारा यहाँ पे डाटा है। अभी के लिए इस वाले कंसोल को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। और अब हम चेक करते हैं कि क्या जो हमने सर्विस कॉल करी है इसके अंदर प्रॉपर डाटा कॉल हो भी रहा या नहीं हो रहा है। सो मैं वापस से आता हूँ यहाँ पे और कोई भी यूज़र नेम एंड पासवर्ड लेते हैं ए बी सी। अभी मैं जस्ट लिख रहा हूँ ए बी सी चेक करने के लिए। आप देख सकते हो seller dot service dot T S के अंदर हमारे पास डाटा चला गया। अब हमें यहाँ से एपीआई कॉल करनी है, बट हमारे पास एपीआई है कहाँ, पॉइंट ये बनता है। सो आपको पता है कि हम लोग जेसन सर्वर यूज़ कर रहे हैं। सो मैं यहाँ पे ना जेसन सर्वर, अच्छा एपीआई किस तरीके से काम करेगी हमारी, जो हम यहाँ पे पासवर्ड और ईमेल दोनों भेजेंगे एपीआई वही तो मैच करेगी वहां पे जाके। सो आपको करना क्या है, लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड के ऊपर आप देख सकते हो कि हमारे पास यहाँ पे सारे के सारे जो रजिस्टर्ड यूज़र है वो आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। जैसे कि मैं अनिल से कोशिश कर रहा था, अनिल ये रहा, ब्रूस, पीटर, सैम, सारे के सारे यूज़र हमारे पास यहाँ पे हैं। सो, अगर मैं जेसन सर्वर के एक बार के लिए जेसन सर्वर के गिटहब के ऊपर जाता हूँ तो आपको एक एपीआई मिल जाएगी वहाँ पे, बिकॉज इसके अंदर एपीआई ऑटोमेटिकली बनती है, हमें बनाने की जरूरत नहीं होती, राइट। सो इसके अंदर आप यहाँ पे जाओगे ना तो आपको एक एपीआई मिल जाएगी फिल्टर के लिए। आई थिंक ये फिल्टर वाली काम करेगी, राइट। इसके अंदर हम लोग इस तरीके से यूजर नेम एंड पासवर्ड भेज सकते हैं। जब हम लोग एक्चुअल, अब तो जेसन सर्वर यूज कर रहे हैं, जब हम लोग एक्चुअल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ में कॉल करते हैं तो हम लोग लॉगिन के लिए पोस्ट एपीआई कॉल करते हैं, गेट एपीआई नहीं करते हैं। बट यहाँ पे हमारे पास कुछ लिमिटेशंस होती हैं, तो इसीलिए हम लोग गेट एपीआई ही यूज कर रहे हैं अभी के लिए, ठीक है। सो, अगर आप आ, किसी एक्चुअल एपीआई जो कि किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बनी होगी तो लॉगिन के लिए हमारे पास टोकन वगैरह आता है, तो हमारे पास यहाँ पे टोकन वगैरह भी नहीं होगा। थोड़ा सा हमें इन चीज़ों के लिए एडजस्ट करना पड़ेगा बिकॉज जेसन सर्वर में सब कुछ नहीं होता। अगर मैं एक्चुअल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर भी एपीआई बनाना स्टार्ट करूँ तो आपको वही पढ़ना पड़ेगा और टाइम कंज्यूमिंग भी चीज़ होगी। ऑलराइट, सो अब हम लोग क्या करते हैं, सेम इसी तरीके से एपीआई करते हैं। तो यहाँ पे सेलर है, सेलर के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ईमेल, जैसा कि मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो, एक एक करके करके दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे डाल देता हूँ ईमेल इक्वल टू जो भी आपका ईमेल एड्रेस हो, जैसे कि मेरा ईमेल एड्रेस है Anil at the rate test dot com, and बाद में यहाँ पे लिखता हूँ at the rate sorry and Password is A B C one two three. तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक यूजर आ गया। अगर मैं यहाँ पे गलत पासवर्ड डाल देता हूँ, लेट्स से मैंने one two three four one डाल दिया, तो यहाँ पे यूजर क्या आ गया, ब्लैंक आ गया, एक भी डेटा नहीं आया। और अगर मैं यहाँ पे ईमेल एड्रेस भी गलत डाल देता हूँ तो भी आप देखोगे तो भी हमें डाटा नहीं मिलेगा। दैट मीन्स कि यहाँ पे अगर सही डाटा मैच मैच होगा तभी हमें चीजें मिलेंगी। सो इस तरीके को, इसको आप चाहो तो Postman को, Postman के साथ भी टेस्ट कर सकते हो इस एपीआई को। और यहाँ पे आप देखोगे कि आपको रिजल्ट में मिला 200, टाइम मिल गया, एपीआई का यूआरएल वगैरह सब कुछ मिल गया। सो मैं इसी तरीके से एक यूआरएल बना के हिट करना है। वो हम लोग कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। यहाँ पे तो हमारे पास डेटा आ ही चुका है और जो यहाँ वाला डेटा है ना, ये वाला, इसको कॉपी कर लो। इसलिए बोल रहा हूँ कॉपी करने के लिए ताकि आपका टाइम बच पाए, बिकॉज साइन अप के अंदर भी हम लोगों ने सेम ही चीज करी थी, ठीक है। सो यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर देता हूँ। अच्छा मैं लिख देता हूँ यार, मैं नहीं चाहता कि आप कंफ्यूज हो, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा this dot H T T P. ये हमारा बेसिकली आप कह सकते हो सर्विस होती है H T T P A P I को कॉल करने के लिए, जिसको हम लोग हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल बोलते हैं। डॉट गेट, यहाँ पे लास्ट टाइम हमने पोस्ट एपीआई कॉल करी थी, हम लोग गेट कॉल कर रहे हैं और हमारा सबसे पहले यूआरएल आएगा, ठीक है। यूआरएल हमारा ये आ गया, सॉरी हमने कुछ और ही पोस्ट कर दिया। ये हमारा यूआरएल है, इसके अंदर यूजर नेम एंड पासवर्ड हम लोग डायनेमिक पास करेंगे। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। बैकटिक्स यूज करेंगे हम लोग यहाँ पे, और यहाँ पे जो ईमेल एड्रेस है ना, इसको इसको मैं यहाँ पे डायनेमिक बदलता हूँ अभी के लिए। कैसे, डॉलर ब्रैकेट्स यूज करेंगे और मैं यहाँ पे यूज करूंगा डेटा डॉट ईमेल। यहाँ पे ईमेल नहीं है क्या, मैंने डेटा टाइप में क्या डाला था, अच्छा यहाँ पे सॉरी ईमेल आया गाइज, यहाँ पे आ, मैंने गलती कर दी थी बिकॉज नाम तो सेम हो सकते हैं बट ईमेल एड्रेस कभी भी सेम नहीं हो सकता, इसलिए। और पासवर्ड, पासवर्ड भी हमारा यहीं पे मिलेगा हमें। सो इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे पासवर्ड भी डालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे डेटा डॉट पासवर्ड, ठीक है। और जैसे हम लोग ये वाला ऑब्जेक्ट कॉल कर लेंगे ना, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कोमा लगा देता हूँ और इसके अंदर हम लोग एक सेकंड ऑब्जेक्ट भी हमें कॉल करना है। मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा है। आपको ध्यान होगा लास्ट टाइम भी हम लोगों ने जेसन सर्वर जेसन टाइप का रिक्वेस्ट लेने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे ऑब्जर्वर रिस्पॉन्स लिखा था। तो सेम चीज़ आपको यहाँ भी लिखनी है, आप सिंपली लिख सकते हो यहाँ पे ऑब्जर्वर और यहाँ पे लिख सकते हो रिस्पॉन्स, ठीक है। एंड uh, उसके बाद में आप जो वहाँ पे आपका ये फंक्शन कॉल हो रहा है वहाँ पे आप सब्सक्राइब लिख सकते हो। सब्सक्राइब के अंदर आपको एक डेटा मिलेगा कॉल बैक फंक्शन के अंदर, मैं यहाँ पे इसका नाम लिख लेता हूँ रिजल्ट, ठीक है। रिजल्ट को आप अभी के लिए चाहो तो ब्लैंक भी छोड़ सकते हो, अदरवाइज बिकॉज ये थोड़ी सी प्रॉब्लम करता है, तो यहाँ पे आप अभी के लिए एनी लगा दो, वो फार बेटर रहेगा, ठीक है।
इसको बाद में हम लोग फिक्स करते हैं। अगर एनी नहीं लगाना तो मत लगाओ, मैं आपको दिखाता हूँ कि बिना एनी लगाए क्या प्रॉब्लम आ रही है और उसको कैसे फिक्स करना है। सो, यहाँ पे रिजल्ट आ गया एंड उसके बाद में आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे रिजल्ट को प्रिंट करवा लेना है एक बार के लिए, एक एक चीज़ करके करेंगे ना हम लोग। सो, मैं यहाँ पे आते हूँ, कंसोल करता हूँ, कंसोल डॉट वन, और यहाँ पे मैं अगर चेक करता हूँ रिजल्ट, ठीक है, तो रिजल्ट के अंदर में बहुत कुछ डाटा मिलेगा। Step By Step चलते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे आया मैं, अभी के लिए कुछ भी डाल रहा हूँ बस, A B C one two three मैंने कुछ डाला और आपके लिए आप यहाँ पे चेक कर सकते हो इतना बड़ा डाटा आ गया, ठीक है। इसके अंदर में क्या चाहिए, बॉडी के अंदर तो मैं एम्प्टी मिला यहाँ पे, बट बॉडी के अंदर एक्चुअली में कुछ होना चाहिए ना, तभी तो हम लोग मानेंगे बॉडी के अंदर एम्प्टी क्यों आया, क्योंकि ये किसी से रिजल्ट मैच नहीं हुआ। अब मैं यहाँ पे डालता हूँ A B C one two three और जैसे डालूंगा तो अब आप देखोगे यहाँ पे हमारे पास डाटा मैच होके आ गया है इस तरीके से। सो, ये हमारा केस ठीक है। तो बॉडी के अंदर हमारे पास कुछ ना कुछ डाटा होना चाहिए, ये हम चेक करेंगे, राइट। जैसे कि आप यहाँ पे अगर कुछ गलत नाम डालते हो, पासवर्ड डालते हो, तो कुछ भी डाटा नहीं मिल रहा, ब्लैंक मिल रहा है ना, वो बॉडी के अंदर आ रहा है आपका एपीआई में। सो, आप यहाँ पे क्या करोगे, लिखोगे इफ अगर आपका रिजल्ट प्रॉपरली काम कर रहा है, ठीक है, एक चीज़ तो आपको ये चेक करनी है, एंड रिजल्ट के अंदर डॉट बॉडी भी है, ठीक है, एंड उसकी लेंथ भी है, result dot body dot length, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसने लेंथ बताने से मना कर दिया बिकॉज यहाँ पे हमें एनी लगाना पड़ेगा। यहाँ पे कह रहा है कि जो आप डाटा टाइप यूज कर रहे हैं ना उसके अंदर लेंथ नहीं यूज कर सकते। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लेंथ की स्पेलिंग ठीक कर लेता हूँ कि हम लोगों ने अब यहाँ पे लेंथ लगा दिया। अब इसमें प्रॉपर डाटा आएगा तो हम लोग यहाँ पे हमारा कंसोल डॉट वन लगा देते हैं, यूजर लॉग्ड इन, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं। एल्स कंसोल डॉट वन कर देता हूँ, लॉगिन फेल्ड, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आके चेक करता हूँ फिर से एक बार के लिए कि क्या सारी चीज़ें ठीक चल रही हैं। यहाँ पे आता हूँ, पहले एक बार के लिए फेल करके देखते हैं, गलत पासवर्ड डाल रहा हूँ मैं यहाँ पे थ्री टू वन फोर कुछ भी। अब जैसे हम लोग यहाँ पे आएंगे तो इसने आपको क्या बताया, लॉगिन फेल, कि भैया इसके अंदर कोई रिजल्ट नहीं आया बॉडी के अंदर, तो ये फेल हो गया। एंड अब मैं यहाँ पे सही पासवर्ड डालता हूँ A B C one two three और इसको मैं यहाँ से क्लीन कर देता हूँ। अब आप चेक करोगे और यहाँ पे आ गया यूज़र लॉग्ड इन, ठीक है। दैट मीन्स कि हमारे पास कुछ ना कुछ डाटा आ गया था। अगर यहाँ पे लेंथ इसकी जीरो आएगी तो ये डाटा लॉगिन नहीं करेगा। ये चीज़ हो गई। ऑल राइट, सो इसके बाद में क्या करना है, अगर यहाँ पे हम लोग लॉगिन वाले केस के अंदर आते हैं तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, बस डाटा है उसको सेट कर देना है और उसको रीडायरेक्ट करवा देना जो ऊपर करा हुआ है आपने काम। सेम आपको काम यहाँ भी करना है इस तरीके से।
ठीक है। अब एक बार के लिए एक यूजर से लॉगिन करने की कोशिश कर लेते हैं कि प्रॉपरली लॉगिन कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है। मैं यहाँ पे आता हूँ और मैंने यहाँ पे डाला Anil at the rate test dot com A B C one two three मैंने डाला, लॉगिन करा और ये प्रॉपर लॉगिन हो चुका है और बाद में रिडायरेक्ट भी हो चुका है। और अब मैं जब वापस से आप लोगों को पता है कि फ्लो क्या है कि एक बार लॉगिन होने के बाद में जब वो सेलर के ऊपर आएगा तो डायरेक्टली सेलर के लैंडिंग पेज के ऊपर आएगा, लॉगिन एंड साइन अप वाला पेज उसको नहीं दिखना चाहिए। उसके बाद में क्या हमारी लोकल स्टोरेज में डाटा सेट हो गया है, आप ये भी देख सकते हो। लोकल स्टोरेज के अंदर हमारा जो डाटा है वो प्रॉपरली सेट हो चुका है। ऑल राइट, सो जब हमारी ये सारी सारी चीज़ें सेट हो चुकी हैं, सब सेटल्ड है, तो अब जो एल्स केस है हमें वो चेक करना है बस, ठीक है। अभी के लिए हम लोग, हमारे पास लॉग लॉग आउट की फंक्शनैलिटी नहीं है, तो मैं यहाँ से इसको डिलीट कर रहा हूँ और इसको फोर्सफुली लॉग आउट करूँगा मैं यहाँ पे, ठीक है। अभी के लिए हो गया। अब मान लो कि गलत कुछ क्रेडेंशियल्स डाल दिए हम लोगों ने, पासवर्ड वगैरह कुछ भी गलत हो गया इस तरीके से, जब ये लॉगिन करेगा तो यहाँ पे तो उसने दिखा दिया लॉगिन फेल्ड, बट यूजर को यहाँ पे मैसेज भी तो दिखना चाहिए, एक एरर मैसेज भी तो आना चाहिए कि लॉग जो यूजर है वो प्रॉपरली लॉग्ड इन नहीं हो पाया, राइट। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक छोटी सी सर्विस बनानी पड़ेगी। सर्विस बनानी नहीं पड़ेगी बेसिकली, यहाँ पे एक सर्विस एमिटर यूज करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आओ और यहाँ पे कह सकते हो इज लॉगिन एरर, ऐसा कुछ कर सकते हो, लॉगिन एरर कि एरर के अंदर कुछ लॉगिन में कुछ एरर आया है कि नहीं आया है वो आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पे एमिटर ले सकते हो, यूजर इवेंट एमिटर होता है, राइट, इवेंट एमिटर एंड उसके बाद में uh, इसका टाइप हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, बट सबसे पहले इसकी वैल्यू बाय डिफॉल्ट एरर हमारा फॉल्स रहेगा कि हम लोग कोई भी एरर नहीं दे रहे, बाय डिफॉल्ट सब कुछ ठीक है, बट ये बुलियन टाइप का रहेगा, यानी कि इसके अंदर या तो एरर के अंदर जो वैल्यू होगी वो ट्रू रहेगी या फिर फॉल्स रहेगी। सो, ये कर ये करने के बाद अगर वो एल्स वाले केस में आता है ना कि यूजर जो लॉगिन है वो फेल हो जाता है किसी वजह से, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, simply this dot is login error जो हम लोगों ने वेरिएबल बनाया है ये, और डॉट एमिट, और यहाँ पे कर देंगे ट्रू कि भैया अब इसके अंदर ट्रू डाल दो आप, ठीक है। हम लोगों ने इसके अंदर ट्रू डाल दिया, बट अब हम लोग इसको यूज कैसे करेंगे ये मैं आपको दिखाता हूँ। सो, आप आओ वापस से सेलर ऑथेंटिकेशन वाली फाइल के अंदर, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या चेक करेंगे, लॉगिन के बटन के क्लिक के बाद जस्ट वही जो हमारा इज इज लॉगिन एरर हम लोगों ने एक यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी बनाई है ना, ये वाली ऑब्जर्वेबल प्रॉपर्टी बनाई है इवेंट एमिटर वाली, इसको हम लोग चेक करेंगे। सो, आपको यहाँ पे सिंपली करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे this dot seller dot is error is login error, अगर वो एरर है या फिर नहीं है, ये कब बताएगा हमें, इसके अंदर एक सब्सक्राइब होता है। सब्सक्राइब क्या करता है कि आपका जो असिंक डाटा होता है ना उसको प्रॉपरली हैंडल कर लेता है, दैट्स ऑल। और यहाँ पे आ जाएगा एरर कि उसके अंदर एरर है नहीं, कोई भी पैरामीटर ले लो इसके अंदर, मैंने जस्ट एरर ले लिया, फिर आप ले सकते हो इस एरर ले सकते हो कि इसमें एरर है या नहीं है, ठीक है। ये आपको प्रॉपर रिजल्ट देगा। और यहाँ पे आप कर सकते हो कि इफ अगर आपके पास इज एरर ट्रू आया, यानी कि इसकी वैल्यू जो आपने ट्रू करी थी ना यहाँ पे, जस्ट अ मोमेंट, ये वाली जो ट्रू हुई थी आपकी, ये अगर मिल गई आपको ट्रू वैल्यू यहाँ पे, तो आपको फिर करना क्या है। तो मैं एक एरर के लिए आप कह सकते हो कि एक प्रॉपर्टी बना लेता हूँ जो कि एरर दिखाएगी, और यहाँ पे लिख देता हूँ this dot auth error, authentication error, ये आप लगा सकते हो। बाय डिफॉल्ट दिस की जरूरत नहीं पड़ेगी, sorry for that, auth error, and इसको मैं बाय डिफॉल्ट कर देता हूँ फॉल्स, कि भाई इसके अंदर कोई भी एरर नहीं है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। और इसका अगर आप चाहो तो इसका टाइप बुलियन डिफाइन कर सकते हो, अदरवाइज इसका ऑलरेडी बुलियन डिफाइंड हो गया है। जब जैसे हम लोग वैल्यू करते हैं तो आप यहाँ पे चेक करोगे इसने ऑलरेडी इसको बुलियन बता दिया कि भाई इसके अंदर बुलियन वैल्यू है। तो ये थोड़ा एंगुलर समझदार है, अपने आप इन चीज़ों को फिक्स कर देता है। और जैसे आपका एरर आता है तो इसमें आप क्या कर सकते हो, this dot is sorry auth error, इसके अंदर कुछ मैसेज डाल दो, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ यूज़र, यहाँ पे डाल देता हूँ ईमेल और password is, password is not correct, ठीक है। ये हम लोगों ने इसके अंदर एरर डाल दिया। और इसमें कुछ पंगा है, यहाँ पे ना हम इसको स्ट्रिंग लेते हैं, बिकॉज हमें कुछ वैल्यू भी डालनी है ना, तो इसमें मैं स्ट्रिंग लेता हूँ और बाय डिफॉल्ट मैं इसको एम्प्टी रख देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे अब ये प्रॉपर काम करेगा। अब जैसे कि आप लोगों ने इस डॉट एरर के अंदर यहाँ पे लगा दिया लॉगिन के अंदर, हो सकता है साइन अप के अंदर भी एरर होता तो वो आपको खुद हैंडल करना है सेम इसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया। ये आपके लिए छोटा सा टास्क है, एक दो आने वाली वीडियोस के बाद भी मैं इसको खुद भी करके दिखा दूंगा, बट खुद से ट्राई करना इस एक्सरसाइज को क्या आप जो एरर है साइन अप के अंदर उसको हैंडल कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। और अब जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो इसको दिखाना भी है हमें, राइट। सो हम लोग क्या करते हैं, एच टी एम एल वाली फाइल के ऊपर जाते हैं और इसको कहीं दिखा देते हैं। जो हमारा यहाँ पे एच वन लॉगिन वाला टैग है इसके नीचे दिखा देता हूँ। यहाँ पे डबल करली ब्रेसेस लगाएंगे और इसको हम लोग यहाँ पे दिखा देंगे। सो बाय डिफॉल्ट आते हैं हम लोग यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। मैं यहाँ पे कुछ गलत ईमेल आईडी या फिर पासवर्ड डालता हूँ। मैंने यहाँ पे जस्ट कुछ गलत डाला पासवर्ड, और यहाँ पे आप देख सकते हो पासवर्ड और यूज़र इज नॉट करेक्ट. तो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ना थोड़ा सा कलरफुल कर देता हूँ, इसको मैं क्लास दे दूंगा, ठीक है। इस पे मैंने क्लास ऐड कर दी, जैसे कि एरर हाइफन पी, यानी कि जो पैराग्राफ टी है उसके ऊपर एरर वो लगा दिया हम लोगों ने। अच्छा, यहाँ पे क्लास इस तरीके से ऐड करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली हम लोग कलर दे देते हैं, कलर रेड, ठीक है। तो यहाँ पे रेड कलर का आ गया ना ये वाला। सो, अब हम लोग क्या करेंगे, एक क्लास बना देंगे आ, जो आपको हर जगह पे काम आएगी। तो मैं स्टाइल डॉट सी एस के अंदर बनाता हूँ और यहाँ पे इस क्लास का मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ एरर डॉट पी, ठीक है, एरर हाइफन पी लगा देता हूँ और इसका मैं यहाँ पे डालूंगा कलर रेड। अब ये वाली क्लास मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ ताकि जो जो हमारे पास कलर दिख रहा है वो थोड़ा सा रेड दिखे और वो कंप्लीट लगे कि ये कंप्लीट एक एरर है। सो, अब वापस यहाँ पे आएंगे एंड इस पी के ऊपर मैं लगा देता हूँ क्लास इस तरीके से। ओके परफेक्ट। अब हम लोग यहाँ पे आएंगे, लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डालता हूँ मैं कुछ भी पासवर्ड में और ईमेल एड्रेस के अंदर कुछ भी डाल दिया मैंने गलत चलत। लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ तो इसने बोला ईमेल और पासवर्ड इज़ नॉट करेक्ट, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हैंडल भी करना पड़ेगा, इसको खाली भी करना पड़ेगा, तो आप किसी भी कंडीशन पे खाली कर सकते हो। मैं क्या करूँगा, जैसे ही मैं दोबारा लॉगिन करने की कोशिश करूँगा तब मैं इसको खाली कर देता हूँ यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट मैं उसको खाली कर दूंगा और आप चाहो तो किसी और तरीके से भी खाली करवा सकते हो। लाइफ साइकिल मेथड भी होते हैं तो वो आपको बताना है, अदरवाइज मैं नेक्स्ट वाले पार्ट में बता दूंगा कि एक साथ अगर आपको खाली करवाना है तो किस तरीके से करवा पाओगे, ठीक है। सो ये बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, आपको ऐड मिलेगी यहाँ पे। एक बार के लिए फिर से ट्राई करते हैं। आई थिंक हमारा सारा का सारा काम रेडी हो चुका है। अब रिफ्रेश करके एक बार प्रॉपरली ट्राई करते हैं, ठीक है। मान लो कि यूज़र है भी होम पेज के ऊपर, सेलर पे आया, यहाँ पे उसने चेक करा कि यार मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आया, उसने डाला Anil at the rate test dot com और यहाँ पे ए बी सी कुछ पासवर्ड गलत डाला उसने बहुत बड़ा सा। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करा यहाँ पे एरर आ गया। अब ये डाल यूज़र डालेगा सही password A P C one two three. जैसे यहाँ पे आया, लॉगिन पे क्लिक करा, यूज़र लॉगिन हो गया परफेक्टली। यहाँ पे आ गया सेलर वर्किंग होम। यहाँ पे अभी तक हम लोगों ने कुछ लॉग आउट वगैरह के लिए कुछ करा नहीं है, वो धीरे धीरे आने वाले पार्ट में करेंगे। जो नेक्स्ट वाला पार्ट रहेगा ना, यहाँ पे हम लोग यूज़र का नाम, सेलर का नाम दिखाना और लॉग आउट का बटन दिखाना, यही सारी चीज़ें दिखाएंगे। ऑल राइट, और इस वाले पार्ट को भी मैं कोशिश करूँगा कि शायद मैं इसको भी हाइड कर दूँ, लेट्स सी क्या बेटर रहता है। सो, अब देखो वापस से होम के ऊपर चला के वापस से सेलर के ऊपर आता है तो आप जो सेलर का ऑथेंटिकेशन वाला पेज है वो दिखेगा नहीं, डायरेक्टली वो यहीं पे पहुंचेगा। ऑल राइट, सो इस तरीके से आप एक लॉगिन का कंप्लीट फ्लो बना सकते हो। इसके अंदर एक टोकन होता है, जब भी हम लोग एक्चुअल एपीआईज यूज़ करते हैं ना, सही वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की, बिकॉज अभी तो हम लोग जेसन सर्वर यूज़ कर रहे हैं, एक्चुअल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर प्रॉपर टोकन मिलता है, वो हम लोग टोकन स्टोर करवाते हैं। जैसे ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट होएगा उसके बाद में एक नोड जीएस के साथ में मैं आपको टोकन वाली कंप्लीट एंगुलर के साथ में वीडियो बना दूंगा ताकि आप समझ पाओ कि टोकन भी किस तरीके से काम करता है, राइट। बट अभी के लिए हमारे पास और बहुत सारी चीज़ें हैं प्रोजेक्ट में सीखने के लिए। api integration सीख लिया और बाद में यहाँ पे लिस्टिंग वगैरह भी आएगी प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट को अपडेट करना, और बाद में हमारे पास फ्रंट एंड में बाय वगैरह भी करके देंगे, बहुत कुछ देखने को मिलेगा, राइट। सो आई थिंक आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी एंड अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड, uh, फीडबैक देना कमेंट बॉक्स के अंदर। जब आप, uh, लाइक करते हो एंड फीडबैक देते हो कमेंट बॉक्स के अंदर तो उससे, uh, और लोगों तक वीडियो जाती है। इस तरीके से चीज़ें सेट कर रखी हैं यूट्यूब ने, एल्गोरिथम इस तरीके से बना रखी है जितने लाइक एंड कमेंट आएंगे और लोगों तक वीडियो पहुंचेगी, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। Thank you so much for watching this video.